इंसान के लिए ये सोचना बहुत ही हानिकारक है कि ये ब्रह्मान इंसानों पर केंद्रित है इस हानिकारक प्रकृती से ही उन्होंने ये एक गलती की आपको बताने की कि भगवान ने तुम्हें अपना प्रतिरूप बनाया इतने इंसानों को हर चीज के लिए बहुत मूर्क और बेहुदा बना दिया है भगवान जिंगूर की तरह क्यों नहीं दिख सकते हैं मैं पूछ रहा हूं क्यों नहीं नई, वो मेरी तरह दिखते हैं देखिए नई, शायद वो किसी कीडे की तरह दिखते हैं या भैंस या शायद किसी शेर की तरह शायद वो किसी हाथी या शायद इस धर्ती के किसी भी जीव की तरह नहीं दिखते वो किसी दूसरी तरह दिखते हैं या शायद वो किसी के जैसे भी नहीं दिखते ये ऐसी चीज नहीं हैं जिसका सामना इंसान करना चाहते हैं उन्हें विश्वास करना पड़ता है कि ईश्वर एक बड़ा पुरुष या बड़ी स्त्री है ज्यादा हाथ, ज्यादा पैर मगर हमारी तरह तो ये विचार जो कुछ धर्मों ने लोगों के दिमाग में डाला है इसने लोगों को ये विश्वास दिलाया कि पूरा भ्रहमान मनुष्य के इंद्रित है और यहाँ सब कुछ हमारे लिए है इस बेफकूफ विचार ने धर्ती को नश्ट कर दिया है हर जीव हमारे आधनिक विज्ञान ने इसमें सहीयोग किया है आज विज्ञान की हमारी समझ बस रीसर्च और रीसर्च है वो सब किसलिए है ये सब इस बारे में हैं कि हम किस तरह दुनिया की हर चीज़ का इस्तिमाल अपनी खोशाली के लिए कर सकते हैं यदि हम एक पेड देखते हैं हम जानना चाहते हैं कि उसका इस्तिमाल कैसे करें अगर हम एक चिडिया देखते हैं उसका इस्तिमाल कैसे करें एक फूल देखते हैं हम जानना चाहते हैं उसका इस्तिमाल कैसे करें एक कीड़ा, एक भौना, एक अनू कोई फरक नहीं पड़ता की क्या हर चीज के बारे में हमें जानना चाहिए कि उसे अपने खोशाली के लिए कैसे इस्तिमाल करें हमने अधिकांच चीजों का इस्तिमाल करना सीखा मगर फिर भी खोशाली नहीं आई है ना हमने हर चीज का इस्तिमाल करना सीख लिया है, मनुश्यों का भी, मगर खोशाली नहीं आई अगर आपके पास सिर्फ बैठ कर चींटियों का, या मधुमक्यों का, या चिडियों का, या किसी अन्य जानवरों के सम्हूं को देखने का धीरज हो उनका पूर्ण विक्सिच जीवन और अपना सामाजिक संपर्ख होता है, सौ प्रतिशत, वास्तम में मनुश्यों से कहीं अधिक सक्रिय और जोशीला जीवन, बस इतना है कि हमें लगता है कि ये सभी चीजें हैं, अगर किसी को कल पता चल जाए, कि चींटियों से प्रोटीन क ये पागलपन है, आप जानते हैं, ये सरासर पागलपन है, हर चीज की अपनी जगा है, अगर हम ये नहीं देखते, तो हमारा दिमाग खराब हो गया है, तो क्या ये भ्रह्मान मनुश्य केंद्रित है, क्या हमें एक मात्र जीवन है, अभी-अभी मैं गर्व कर रहा था, कि मैं बहुत तारकिक हूँ, अगर मैं अपने अनुभवों के बारे में बात करूँ, तो आपको लगेगा कि मैं पागल हो गया हूँ, तो मैं उसे छोड़ देता हूँ, मागर ये ब्रह्मान मनुश्य केंद्रित नहीं हो सकता, ये बहुत विशाल है, वो सिर्फ मनुश्य कें में बात नहीं कर रहा,